नमस्कार दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे दो स्टॉक्स का। पहला स्टॉक है टाटा कॉफ़ी और दूसरा है जस्ट डायल। तो टाटा कॉफ़ी ने आज के ट्रेडिंग सेशन में करीब करीब 10% की बढ़ोतरी दिखाई थी और जस्ट डायल ने कल अपर सर्किट मारा था और आज ये स्टॉक 8% एक टाइम ग्रोथ पे था और फिर उसके बाद ये 5 से 6% नेगेटिव पे एंड हुआ। तो हम पूरे सिनेरियो को देखेंगे कि टाटा कॉफ़ी ने ग्रोथ की तो क्योंकि जस्ट डायल में इतना ज़्यादा वोलेटाइल चीज़ें क्यों हुई, तो इन सब चीज़ों को हम समझने की कोशिश करेंगे। इन स्टॉक्स पे चर्चा शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उसे ज़रूर ज्वाइन करिए। वहां पर हम एडवांस्ड एनालिसिस के बाद कॉल्स प्रोवाइड करते हैं। साथ ही दोस्तों आप अप स्टॉक्स में Demat Account खुलवा सकते हैं, उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आइए दोस्तों, अब हम इन स्टॉक्स पे चर्चा शुरू करते हैं। तो दोस्तों जस्ट डायल की जो न्यूज़ आई थी वो 24 तारीख को इनकी ये न्यूज़ आई थी, सॉरी 25 तारीख को, कि ये क्या है, ये अपना एक जेडी मार्ट लॉन्च करेंगे। और जैसे ही ये न्यूज़ मार्केट में आई थी तो उस दिन आपको, मतलब कल के दिन में ये हमारा स्टॉक ने अपर सर्किट मार दिया था 20% का। और फिर आज लेकिन ये काफ़ी गिरा। एक टाइम ये स्टॉक बहुत हाई पे था लेकिन फिर एकदम से गिर गया। उसका मेजर रीज़न ये है कि HDFC mutual fund ने इसमें बहुत ही बढ़िया तरह से प्रॉफिट बुकिंग कर ली और उन्होंने करीब 2.5% स्टेक इसमें बेच दिया, जो कि करीब 108 करोड़ के आसपास का ओवरऑल होता है। तो अगर इस चीज़ को हम थोड़ा सा और डिटेल में देखेंगे तो ये देखिए 108 करोड़ का बेचा, इनके पास 8.33% स्टेक था और उसमें से इन्होंने 2.73 बेच दिया और अब इनके पास केवल 5.6% का ही परसेंट बचा है शेयर जो है जस्ट डायल में। तो इस वजह से ये था इसका मेजर रीज़न आज का गिरने का, क्योंकि जस्ट डायल की ये जो न्यूज़ थी कि ये जेडी मार्ट करके लॉन्च करेंगे, वो इंडिया मार्ट टाइप और उड़ान टाइप के इनके मॉडल्स थे। तो उसमें आप सभी को पता है इंडिया मार्ट का शेयर कितना भागा है, तो उसमें भी लोगों को वैसे ही पोटेंशियल दिखी थी। बट आज ये HDFC ने जो एक सडन मूव दे दिया प्रॉफिट बुकिंग का, वो थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड था। तो इस वजह से यही मेजर रीज़न था कि जस्ट डायल के शेयर में डाउन हुआ। अब लेकिन इतना बड़ा म्यूचुअल फंड ऐसे डिसीजन क्यों ले रहा है, तो इसकी अंदर की खबर तो दोस्तों हम लोग को भी नहीं पता। बट हाँ, इस स्टॉक में अभी हमें बहुत सावधानी के संग ट्रेड करने की ज़रूरत है। तो अगर दोस्तों मैं इसको चार्ट पे देखूंगा तो यहाँ पे देखिए इसने बहुत टाइम से एक्यूमुलेट किया। ये आपका अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक एक्यूमुलेट ही कर रहा था 350 से 450 के बीच में। फिर इसने 450 के ऊपर बेहतरीन ब्रेकआउट दिया। तो दोस्तों एक चीज़ आपको और ये ध्यान रखनी होती है कि ये ब्रेकआउट होता क्या है। देखिए यहाँ पे ये एक्यूमुलेट कर रहा था, और फिर यहाँ पे इसने बढ़िया सा यहाँ पे थोड़ा सा दिखाया कि हाँ अब यहाँ पे हम ब्रेकआउट करने वाले हैं, और फिर एक बहुत ही बेहतरीन ब्रेकआउट दिया। डायरेक्ट आप कह सकते हैं कि 450 से आपको 600 तक का शेयर पहुंच गया कुछ ही ट्रेडिंग सेशंस में। और फिर उसके बाद ये फिर एक्यूमुलेट किया, फिर इसने न्यूज़ आने की वजह से ब्रेकआउट दिया, यहाँ पे देखिए अपर सर्किट मारा और फिर यहाँ पे आज ये 830 तक गया था, लेकिन जो क्लोजिंग हुई वो आपकी हुई करीब 714 रुपये के आसपास, और ये स्टॉक एक टाइम 700 रुपये के आसपास आ गया था। तो ये देखिए यही होती है शेयर मार्केट। जिन लोगों ने मान लीजिए यहाँ पे खरीद लिया होगा कि हाँ बहुत पॉजिटिव न्यूज़ आई होगी या वो है, तो वो तो एक ही दिन में आप समझ लीजिए उनको 10% से ज़्यादा का लॉस हो गया। अब वो बेचारे उन लोग की कंफ्यूजन में होगा कि क्या करे, रखे ना रखे। तो इसीलिए दोस्तों एनालिसिस के संग संग बहुत ज़रूरी होता है कि आप स्टॉप लॉसेस लगा के रखें। आइए दोस्तों अब अगर हम इसका लॉन्ग टर्म चार्ट देखें तो हम देखेंगे कि इसका जो थोड़ा रेजिस्टेंस है वो 800 के आसपास काफ़ी स्ट्रॉन्ग इसका रेजिस्टेंस हमें दिख रहा है। तो दोस्तों अभी इस शेयर को हमें खरीदना चाहिए, नहीं खरीदना चाहिए, क्या करना चाहिए? मेरे ख्याल से तो दोस्तों क्योंकि HDFC mutual fund ने खरीदा है, बेचा है सॉरी, तो हमें थोड़ा सा संभल के रहना चाहिए। तो एट this moment तो मैं इसको खरीदने की राय नहीं दे सकता हूँ। तो आप इस स्टॉक को स्टेबल हो जाने दीजिए। मान लीजिए अगला ट्रेडिंग सेशन मिले और आपको ये 1-2% का ओपनिंग लगे कि हाँ अब इसमें पॉजिटिव मोमेंटम आ रहा है, आप केवल इसको तभी खरीदिएगा। और जब तक ये पॉजिटिव मोमेंटम आपको चार्ट्स पे रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है आप इस चीज़ को मत खरीदिएगा। जो टारगेट हम लेके चल सकते हैं वो 800 रुपये तक के टारगेट के लिए इसको एम कर सकते हैं। और जब ये पॉजिटिव मोमेंटम दिखाएगा उसी के बाद हम इसकी स्टॉप लॉस क्या होगा वो सब डिसाइड कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दोस्तों नज़र निकल के आ रहा है वो 600 के आसपास का निकल के आ रहा है। तो या तो आप इसको पॉजिटिव मोमेंटम का वेट करिए या फिर 600 के आसपास खरीदिए, और हाई चांस है कि 600 के आसपास कभी जाए नहीं, बट क्योंकि हमें अपनी कैपिटल भी बचानी होती है तो हम एकदम सेफ एरिया में ही खरीदेंगे। अगर दोस्तों मैं इसमें इंडिकेटर्स की बात करूं तो यहाँ पे इंडिकेटर से बहुत ज़्यादा हमें फ़ायदा इसलिए नहीं होगा क्योंकि ये इसमें यहाँ पे ऐसा इसने इतना वोलेटाइल दिया है कि इंडिकेटर्स भी कंफ्यूज है। बट इसमें जो सबसे ज़्यादा काम का इंडिकेटर रहेगा वो वॉल्यूम इंडिकेटर रहेगा। ये देखिए दोस्तों, ये शेयर एकदम शांत चल रहा था और फिर यहाँ पे इसने देखिए वॉल्यूम ब्रेकआउट दिया, और फिर आज देखिए कल जितने लोगों ने शेयर खरीदा नहीं उससे ज़्यादा ही शेयर आज HDFC mutual fund ने डंप कर दिए। तो ये देखिए, अगर दोस्तों ये मैं वॉल्यूम को थोड़ा सा आपको छोटी स्केल में दिखाता हूँ तो ये देखिए यहाँ पे देखिए जैसे ही ये देखिए कितने टाइम से वॉल्यूम अपना धीमे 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 चल रही थी, और फिर यहाँ पे देखिए आप 25 फरवरी को वॉल्यूम में इसमें बढ़ोतरी होना स्टार्ट हुई, और फिर यहाँ पे धीमे धीमे स्टॉक ने इसीलिए अपर सर्किट भी मारना स्टार्ट कर दिया।
तो यही दोस्तों होता है कि इसीलिए जो इसमें एक वॉल्यूम इसीलिए बहुत बड़ा इंडिकेटर हो। जब आपको दिखे कि स्टॉक की वॉल्यूम आप बढ़ रही है तो आप मान के चलिए कि उसमें अब कुछ होने वाला है। काफ़ी टाइम से अगर स्टॉक शांत बैठा हो तो ये स्टॉक देखिए कितने टाइम से हमारा शांत बैठा था। यहाँ पे देखिए काफ़ी टाइम से ये शांत बैठा था, फिर जब जब वॉल्यूम इसमें बढ़ी है तब तब इसमें यहाँ पे आप कह सकते हैं कि इसने अच्छी राइज दिखाई है। यहाँ पे देखिए शांत बैठा था, यहाँ पे थोड़ी वॉल्यूम बढ़ी तो फिर देखिए उसके कुछ दिनों बाद ही इसने ब्रेकआउट दे दिया। फिर यहाँ ब्रेकआउट चला, फिर यहाँ पे ये उतना खास नहीं हुआ, फिर वॉल्यूम बढ़ी, फिर इसने ब्रेकआउट दे दिया। तो वॉल्यूम एक इस टाइप के स्टॉक के लिए बहुत अच्छा इंडिकेटर होता है, खासकर जबकि हमारे स्टॉक एक एक्यूमुलेट कर रहा हो। तो ये दोस्तों मैंने काफ़ी आपको डिटेल में बताया है जस्ट डायल का, आप I hope को आपको पसंद आया होगा, काफ़ी कुछ आपको सीखने को भी मिला होगा। हम इसी तरह का एनालिसिस टाटा कॉफ़ी का भी करेंगे, एकदम डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे ताकि आपकी एजुकेशन भी हो कि चार्ट्स को हमें किस तरह देखना होता है। तो दोस्तों यहाँ देखिए टाटा कॉफ़ी में भी मैंने यहाँ पे देखिए एक्यूमुलेट कर रहा था और फिर इसने एकदम से ब्रेकआउट दिया और अभी आज ही इसका ब्रेकआउट है। तो हमारे पास एज सच कोई बहुत ज़्यादा स्टडी है नहीं, और क्योंकि उसने ये ब्रेकआउट दिया है तो एज सच अभी कोई इसमें ट्रेंड लाइन और वैसा कुछ नहीं है, क्योंकि ये एक रेंज में ही एक्यूमुलेट कर रहा था, कोई हायर हाइज या हायर लोज कुछ वैसा इसमें नहीं बन रहा था। लेकिन दोस्तों अगर आप इसका भी शॉर्ट टर्म चार्ट देखेंगे, 5 डे का चार्ट, तो ये देखिए दोस्तों स्टॉक को जब ब्रेकआउट करना होता है तो ऐसा नहीं है कि एकदम से 10 सेकेंड में या 15 सेकेंड में ब्रेकआउट कर दिया, उसकी हिंट वो पहले ही दिखाना चालू कर देता है। तो ये देखिए यहाँ पे थोड़ी सी हिंट दिखाई और यहाँ पे देखिए इसने थोड़ी सी हिंट दिखाना चालू कर दी थी कि हाँ मुझमें अब कुछ हो सकता है पॉजिटिव। तो जो लोग थोड़ा अगर वॉल्यूम के बेसिस में ट्रेड करते होंगे तो उन्होंने कल के ट्रेडिंग सेशन की शाम को उन्होंने अपनी पोजीशन जस्ट डायल में बना ली होगी। मार्केट ने आज काफ़ी रुलाया और बहुत किया और फिर यहाँ पे फिर देखिए फिर एक बम्पर ब्रेकआउट दे दिया, और क्योंकि मार्केट आज साथ हमारे नहीं थी तो लोगों ने तुरंत प्रॉफिट बुकिंग की और इसी की वजह से यहाँ पे फिर एंड के उसमें हमें थोड़ा सा इसमें गिरावट भी देखने को मिली। बट स्टॉक अभी स्ट्रॉन्ग है हमारा काफ़ी, तो अगर आपको अगले से ट्रेडिंग सेशन में इसमें बढ़ोतरी मिले तो आप इसको खरीदने के बारे में सोच सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा एनालिसिस। इसमें हम दोस्तों एक बार आपको जो हमने एनालाइज किया है उसको एक बार चार्ट्स पे लिख भी देते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैंने इसमें 130 है तो आप इसको मान के चलिए कि आप इसको 135 के ऊपर खरीदिएगा। एक मिनट मैं लिख देता हूँ तो सब क्लियर हो जाएगा। इसको दोस्तों आप बाई अबव 132 करिएगा ताकि आपको पॉजिटिव मोमेंटम का कंफर्मेशन हो जाए। जो आप टारगेट लेके चलिएगा इसमें उसको हम थोड़ा सा लॉन्ग टर्म एक बार चार्ट देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए अगर मैं इसका 5 ईयर चार्ट देखूँ तो हमको इसका टारगेट लेके चलना चाहिए 150 का।
तो इसमें आप यहाँ पे टारगेट लेके चल सकते हैं 150 का। ये सॉरी दोस्तों, कुछ text में कुछ ऊपर नीचे हो रहा है, मैं आप लोग को ऐसे ओरली बता दे रहा हूँ कि target 150, buy above 132 and stop loss आपके पास ऑप्शन है, आप 120 का रख सकते हैं अगर आप सेफ ट्रेडर है, थोड़े सॉरी रिस्की ट्रेडर है आपके स्टॉप लॉस आप बड़ा रख सकते हैं, और अगर आप छोटे ट्रेडर है तो फिर स्टॉप लॉस 125 के आसपास का रखिएगा। साथ ही दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि हम सेबी रजिस्टर्ड नहीं है, हमारे वीडियोस केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है, ट्रेड रिकमेंडेशन नहीं है। आपको ये ध्यान में रखना है, आप जो भी इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग डिसीजन लेते हैं वो रिस्क के अधीन होती है, तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर कंसल्ट कीजिए। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप हमें लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, उससे हमारा मोटिवेशन बना रहेगा। साथ ही आप हमें टेलीग्राम, ट्विटर, फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, the trading bulls के नाम से हमारा पेज है। साथ ही दोस्तों आप अगर आप स्टॉक्स में अकाउंट खुलवा रहे हैं तो इनका आजकल काफ़ी अच्छा स्कीम्स चल रही है। एक तो फ्री में अकाउंट खुल रहा है, साथ में आप सेविंग अकाउंट की तरह आप स्टॉक्स का अकाउंट भी यूज़ कर सकते हैं और आपको 6% का उसमें इंटरेस्ट भी मिलेगा। आपके मन में जो भी विचार हो आप उसे कमेंट सेक्शन में लिखिए, हम जल्द से जल्द उस पर रिप्लाई करेंगे।